हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. इस समय मैं Somwari Pashu Mandi में हूं और आज के Pashu Mandi से कुछ बिकी हुई गाय का डिटेल देने वाला हूं और कुछ बिकी हुई भैंस का भी डिटेल दूंगा। दो तीन भैंस सेल हुई है मुनासिब रेटों में, तो उसका भी डिटेल देंगे। वीडियो को अंत तक देखते रहें। काफ़ी दिन बाद वीडियो अपलोड हो रहा है, तो बीच में बारिश भी बहुत आ रही थी और कुछ अपने कामों के वजह से भी बिजी था, जिसकी वजह से वीडियो नहीं आ पा रहा था। तो Somwari Pashu Mandi सप्ताहिक है, प्रत्येक सोमवार को लगता है और ये मंडी बिहार के अरवल डिस्ट्रिक्ट से मात्र तेरह किलोमीटर है और जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट से इस मंडी की दूरी छब्बीस से अट्ठाईस किलोमीटर है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले ये बिकी हुई गाय का डिटेल जानते हैं, कितने में ये गाय सेल हुई है। उससे पहले कहूँगा चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये गाय क्रॉस ब्रीड में है, जर्सी मिक्स ब्रीड है ये। और इस गाय का डिटेल आपको देना चाहेंगे। दांत की अगर बात करें तो ये गाय अभी चार दांत पे है और फर्स्ट टाइमर बताई जा रही है, पहले ब्यात की है ये गाय। और इसके नीचे जो दूध की कैपेसिटी है वो दस लीटर दोनों समय का बताया गया है। जिन्होंने ख़रीदा है उनका कहना है ये गाय दोनों टाइम में दस लीटर बहुत आसानी से दूध निकालेगी, जो सेकंड ऑनर हुए उनका कहना है। और ये गाय आज की मंडी में मात्र छत्तीस हज़ार रुपये में सेल हुई है, थर्टी सिक्स थाउजेंड में। तो बहुत ही उचित प्राइस में आज की मंडी में ये गाय बिकी है और एक रीजनेबल प्राइस है छत्तीस हज़ार रुपया मेरे हिसाब से। आप लोग भी कमेंट करके बता सकते हैं। फर्स्ट टाइमर है, चार दांत में, दस लीटर अगर नहीं तो अगर साढ़े आठ नौ लीटर भी दूध निकाल देती है तो एक मुनासिब रेट है। और बच्चा इसके साथ में मेल है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, बछड़ा बच्चे के साथ में ये गाय है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कुछ और गाय भैंस का डिटेल। तो पहले भैंसों का डिटेल दे देता हूँ, फिर आगे कुछ और गाय का भी डिटेल देंगे। कुछ भैंस सेल हुई है, जो कि ये बिकी हुई भैंस है, देख सकते हैं। और इसका मिल्किंग कर लिया गया है, ये आपको क्लियर कर दूं, ऑनर ने बताया है इस भैंस का मिल्क निकाल लिया गया है। ये भैंस दांत में मिल चुकी है और काफ़ी अच्छी कद काठी की भैंस है ये। और जिन्होंने ख़रीदा है उनका कहना है ये भैंस दोनों टाइम में साढ़े नौ दस लीटर बहुत आसानी से दूध निकालेगी। और अभी जो मिल्क निकाला इस भैंस का वो लगभग साढ़े आठ नौ लीटर निकाला है। तो और कुछ थनों में भी दूध है, लगभग एक आध लीटर के आसपास अभी और दूध है इस भैंस के थनों में। और थनों की पीछे से बनावट कुछ ख़ास समझ में नहीं आ रही है क्योंकि मिल्किंग कर लिया गया है। और आज की मंडी में ये भैंस बासठ हज़ार रुपये में बिकी है, सिक्सटी टू थाउजेंड में। और इसके नीचे बच्चा जो है मेल है, काड़ा बच्चे के साथ में ये भैंस आज की मंडी में बासठ हज़ार रुपये में बिकी है। नौ साढ़े नौ लीटर दूध आराम से निकालना भी चाहिए इस भैंस को। और दूसरी भैंस जो सेल हुई है इसका भी डिटेल दे दूं, काफ़ी उचित प्राइस में ये भैंस भी सेल हुई है, दांत में मिली हुई है और इसका जो डिटेल है वो बता दूं और आगे। दूध की जो कैपेसिटी है, हालांकि फर्स्ट ऑनर द्वारा इस भैंस के नीचे भी साढ़े नौ दस लीटर दूध बता रहे थे, लेकिन जिन्होंने ख़रीदा है वो कह रहे हैं कि साढ़े सात सात लीटर आराम से ये भैंस दोनों समय में दूध निकालेगी। और आज की मंडी में ये भैंस मात्र फोर्टी फाइव थाउजेंड में यानी पैंतालीस हज़ार रुपये में बिकी है। और इस भैंस का भी लगभग साठ परसेंट प्लस दूध निकाल लिया गया है, जैसा कि ऑनर ने बताया। तो बहुत सारे भाई मिल्क निकाल कर मंडी के अंदर में ही बेच देते हैं। बहुत सारे ग्राहक घूमते रहते हैं दूध लेने के लिए, तो बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो मिल्क निकाल कर बेच देते हैं और उन्हें कुछ पैसे आ जाते हैं, तीन सौ चार सौ जिस हिसाब से दूध हुआ। पचास रुपये किलो के हिसाब से दूध अभी चल रहा है मंडियों के अंदर में, इस मंडी की मैं बात कर रहा हूँ। और पैंतालीस हज़ार रुपये में ये भैंस आज की मंडी में बिकी है। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, काड़ी बच्चे के साथ में है। तो ये दोनों भैंस के बारे में भी ज़रूर कमेंट करें कि कितना तक दूध निकाल देगी और क्या प्राइस ठीक है या भैंस महंगे प्राइस में बिकी है। तो चलिए अब गायों की तरफ चलते हैं। और आज की मंडी में ये गाय सेल के लिए अभी अवेलेबल है। और क्रॉस ब्रीड की ये भी गाय देख रहे हैं, साहिवाल क्रॉस बताई जा रही है और देसी साहिवाल ये दोनों मिक्स हैं। यानी देसी मीन्स बहुत सारे, ये भी देसी में ही आ जाता है साहिवाल, लेकिन देसी मीन्स अभी ज़्यादातर एक अपने ग्रामीण इलाके का जो गाय होता है उसको लोग देसी समझते हैं, इसीलिए मैं भी देसी बोल देता हूँ। देसी और जर्सी इसका साहिवाल का मिक्स ब्रीड मैं बोल रहा हूँ। हालांकि साहिवाल भी अपनी देसी गाय में ही आती है। तो ये मिक्स ब्रीड की गाय है, प्योर साहिवाल भी नहीं है, क्लियर करना चाहूँगा। और दांत में ये गाय मिली हुई है और अभी ये गाय प्रेग्नेंट है, बच्चा देने में अठारह से बीस दिन का और समय बताया जा रहा है। ब्याने के बाद ऑनर द्वारा इस का मिल्किंग कैपेसिटी दस लीटर दोनों समय का बताया गया है कि दूध निकालेगी। कीमत की अगर बात करें तो इस गाय का कीमत अड़तालीस हज़ार डिमांड किया जा रहा है, अड़तालीस हज़ार रुपया। तो मुझे नहीं लगता कि ये गाय अगर ब्याने के बाद दस लीटर साढ़े नौ लीटर दूध निकालेगी। जहाँ तक मेरा अपना एक्सपीरियंस है, दोनों टाइम में ये गाय मुश्किल से छः लीटर के आसपास तक दूध निकाल सकती है। आप भी अपना कीमती सुझाव ज़रूर दें। और अगर ये गाय थर्टी फाइव थाउजेंड तक मिल जाती है तो मेरे हिसाब से ठीक है। महंगाई का दौर है और गायों का भी प्राइस काफ़ी हाई हो गया है पहले के तुलना में। और एक यहाँ पर ये गाय है जो कि ओवरऑल घर में रखने लायक ये भी गाय अच्छी है, लेकिन एक चीज़ थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसके अंदर, जो कि इसका थन जो बांट है वो काफ़ी छोटा है, बिल्कुल यानी बहुत ही छोटा कह सकते हैं। तो आगे दिखाऊंगा मैं। गाय ये भी चार दांत में है, फर्स्ट टाइमर है और प्रेग्नेंट बताई जा रही है ये गाय भी।
जो कि अडर वगैरह की बनावट भी दिखा सकता हूँ मैं, देख सकते हैं इधर। कोशिश कर रहा हूँ और क्लियर दिखाऊँ। और अभी इसमें टाइम है लगभग, अभी और बताया जा रहा है कि दो हफ्ता ढाई हफ्ता का और समय लेगी ये गाय बच्चा देने में। और ब्याने के बाद इसके नीचे भी दूध आठ साढ़े आठ लीटर दोनों टाइम का बताया जा रहा है। कीमत की अगर बात करें तो थर्टी वन थाउजेंड यानी इकतीस हज़ार रुपया प्राइस इस गाय का रखा गया है। मैं थोड़ा सा क्लोज करके दिखाता हूँ इसके बांटों को, देख सकते हैं काफ़ी छोटे छोटे इसके छेमी हैं। तो बस गाय का यही एक वीकनेस पॉइंट है, बाकी ओवरऑल गाय ठीक है, प्राइस भी उचित रखा गया है। तो चलिए वीडियो को यहीं करते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।